Hello everyone, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. आज बेटा हम 3.4 हमने लास्ट वीडियो करी थी कुछ टाइम पहले, आज हम 3.5 की वीडियो यहाँ पर करने जा रहे हैं। 3.4 में हमने मेंस्ट्रुअल साइकिल सेक्शन पढ़ा था, तो आज हम fertilization and implantation की बात करेंगे। पिछली वीडियो देखने के लिए आप हमारे ग्रुप की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा, या आप खुद से भी चैनल में जाकर देख सकते हैं। Class 12 Biology की वीडियोज़ आपको वहाँ मिलेंगी, जो कि NEET में या बीएससी नर्सिंग के एडमिशन्स में काम आएंगे आपके। दैट ड्यूरिंग कॉपुलेशन यानी कि fertilization जब होती है, सेक्सुअल इंटरकोर्स जब होता है, तो semen is released by the penis into vagina. और ये जो प्रोसेस होता है इसको हमने इस चैप्टर के शुरू में ही पढ़ लिया होता है कि इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, इंसेमिनेशन कहा जाता है। The motile sperms swim rapidly, pass through the cervix, enter into the uterus and finally reach the ampullary region of fallopian tube. जो मोटाइल स्पर्म्स हैं जो क्विकली मूव करते हैं वो तेज़ी से स्विम करते हैं, सर्विक्स और वेजाइना को बर्थ कैनाल कहते हैं, तो सर्विक्स में से पास करते हैं, यूट्रस में एंटर करते हैं और फाइनली रीच करते हैं ampullary region of fallopian tube को। यानी इस बात को समझने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखो उसने आपको बोला फिगर 3.11b, अगर आप इसके लिए देखोगे तो आपको अपने आप ही समझ में आ जाएगा कि भाई अगर ये नीचे सर्वाइकल पोर्शन है, यहाँ से एंटर करोगे आप, फिर आप यूट्रस में एंटर करोगे और फिर आप फेलोपियन ट्यूब की तरफ मूव करेगा आपका स्पर्म सेल। तो ये बात उसने हमें यहाँ पर कह दी। उसके बाद the ovum released by the ovary is also transported, और जहाँ एम्पुलरी रीजन पर स्पर्म आया वहीं पर ओवरी से रिलीज होकर ओवम भी पहुँचेगा और वहाँ पर दोनों की मुलाकात होगी। तो आंसर हमेशा क्या होना चाहिए, एम्पुलरी रीजन होना चाहिए अगर आपसे पूछा जाए कि fertilization कहाँ हो रही है। Fertilization can only occur if the ovum and sperms are transported simultaneously. एक समय पर दोनों अगर एक साथ वहाँ पहुँचेंगे तो ही fertilization होगी, वरना fertilization नहीं होगी। इसी कारण क्योंकि हर बार वो एक जगह साथ साथ नहीं पहुँचते, this is the reason why not all copulations lead to fertilization and pregnancy. यही कारण है कि सभी कॉपुलेशंस जो होती हैं वो fertilization या प्रेगनेंसी कॉज नहीं करती हैं। The process of fusion of a sperm with an ovum, sperm और ओवम जब मिल जाते हैं, अगर वो एक समय पर एक जगह पहुंच जाएं तो उसे fertilization कहा जाता है। Fertilization के दौरान जब ओवम तक स्पर्म पहुंचता है तो स्पर्म जो है ओवम की आउटरमोस्ट लेयर, जिसको आप कह रहे हो जोना पेलुसिडा, जो आपको इस डायग्राम में दिख रही होगी, उसके साथ कांटेक्ट में आता है। Come in contact with zona pellucida layer of ovum and induce changes in the membrane. और जोना पेलुसिडा की मेम्ब्रेन में ऐसे बदलाव ले आता है कि वो ब्लॉक कर देती है further entry of additional sperms की। अब उसके बाद कोई और स्पर्म एंटर नहीं करेगा। थस इट इंश्योर दैट एक ही स्पर्म जो है फर्टिलाइज करे किसको, an ovum. Secretions of acrosome, acrosome क्या है, स्पर्म के अंदर प्रेजेंट होता है, तो secretion of acrosome help the sperm enter into the cytoplasm of ovum. Sperm के अंदर जो एक्रोसोमल सिक्रीशंस हैं वो मदद करते हैं स्पर्म सेल की कि वो यहाँ से निकलकर यहाँ से एंटर करते हुए ओवम तक अंदर पहुंच जाए।
Through the zona pellucida, सबसे पहले zona pellucida membrane, corona radiata membrane, इन सब मेम्ब्रेन्स को क्रॉस करते हुए, पेरीविटेलाइन स्पेस, इन सबको क्रॉस करते हुए वो अंदर पहुंचेगा। Ovum surrounded by few sperms, लेकिन इनमें से कोई एक ही स्पर्म उसे फर्टिलाइज करेगा, जैसे इस केस में मोस्ट प्रोबेबली ये वाला फर्टिलाइज करेगा through the zona pellucida and the plasma membrane. This induce the completion of meiotic division. और जैसे ही ऐसा होता है कि स्पर्म अंदर पहुंच जाता है ओवम के साइटोप्लाज्म में, उसी समय meiotic division of secondary oocyte पूरी हो जाती है, जो हमने थोड़े दिनों पहले पढ़ा था कि उसकी division second secondary oocyte stage में आकर अरेस्ट हो जाती है, वो फर्दर जो है डिवाइड नहीं करता। जो यहाँ पर ये सेकेंडरी oocyte है जो ये अरेस्ट हो जाता है, ये अपनी डिवीजन को पूरा करता है जब स्पर्म साइटोप्लाज्म ऑफ ओवम में पहुंचता है। द सेकेंड मियोटिक डिवीजन जो है वो भी अनइक्वल होती है और वहां पर दो चीज़ें बनती हैं, जैसे फर्स्ट में दो चीज़ें बनी थी, secondary oocyte and first polar body, तो यहाँ पर सेकेंड पोलर बॉडी बनती है और हैप्लॉइड ओवम बनता है, जिसको आप क्या कहते हैं, ये नाम आपसे कई बार पूछ लिया जाएगा, ऊटिड कहते हैं। Soon the haploid nucleus of sperm और हैप्लॉइड ऊटिड फ्यूज करते हैं और क्या बनाते हैं, जाइगोट। तो भाई कितने क्रोमोसोम्स होंगे जाइगोट में, 23 मेल के, 23 फीमेल के, क्योंकि गैमेट में एन एन होता है तो 46। One has to remember that sex of baby has been decided at this stage. इसी स्टेज पर बेबी मेल होगा या फीमेल, ये बात डिसाइड हो जाती है। ये बात भी हमें समझ में आनी चाहिए। कैसे डिसाइड हो जाती है, देखिए, as you know the chromosome pattern in human female is X X, वो होमोजाइगस है, और मेल में X Y. Therefore all the haploid gametes जो फीमेल से प्रोड्यूस होंगे वो हमेशा क्या होंगे, उनमें से एक आएगा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन से, तो हमेशा एक्स आएगा, जबकि मेल गैमेट पे 50% चांस है इट कैन बी एक्स और वाई। तो अगर वहां से एक्स आया तो it will be a female, और अगर वाई आया तो it will be a male. तो after fusion of male and female gamete, depending कि मेल से या फीमेल क्या आया है उसी से बनेगा जाइगोट। अगर एक्स आया मेल से तो फीमेल बेबी, और वाई आया तो male. Thus it is scientifically correct to say कि बेबी का जो बर्थ है वो मेल है फीमेल, वो किससे डिसाइड होता है बेटा, वो डिसाइड होता है फादर से। द माइटोटिक डिवीजन, अब जाइगोट जैसे ही बनता है, ये हैप्लॉइड सेल्स जो एम्पुलरी रीजन पर आकर फर्टिलाइज कर रहे हैं, इनके होते ही क्या हो जाता है, तुरंत जाइगोट मूव करता है इस्थमस के थ्रू। आपने पढ़ा होगा एम्पुला, इस्थमस एंड फंडिबुलम रीजन होते हैं फेलोपियन ट्यूब में। Through the isthmus of oviduct movement जब वो स्टार्ट करता है टुवर्ड्स द यूट्रस, जहां जाके उसे इम्प्लांट होना है, तो उसके सेल्स डिवाइड करते हैं कि अगर ये जाइगोट है तो फिर वो दो सेल में डिवाइड करेगा, जैसे स्पर्म सेल इसमें एंटर करेंगे तो ये जाइगोट बनेगा, सॉरी, और फिर ये दो सेल में, फिर चार में, फिर आठ में ऐसे डिवाइड करता रहेगा। इस डिवीजन को माइटोटिक डिवीजन है, सीधा टू के स्क्वायर में चल रहा है, तो उसे यूट्रस तक जाते वक्त जो डिवीजन होते हैं उसे क्लेवेज कहते हैं। और जब इसमें सिक्सटीन डॉटर सेल्स बन जाते हैं तो उसे ब्लास्टोमियर्स कहा जाता है। जब इसमें सिक्सटीन से सिक्सटी फोर बन जाते हैं तो उसे मोरुला कह दिया जाता है। तो सिक्सटीन तक, जैसे यहाँ पर एट है तो ये मोरुला है एक तरीके का, ब्लास्टोमियर है सॉरी। और अगर embryo with eight to sixteen cells उसे ब्लास्टोमियर्स, उसे क्या कहते हैं, मोरुला कहते हैं, राइट। तो शायद थोड़ी सी हमें रीड करने में यहाँ पे बोलने में कंफ्यूजन हो गई, उसको क्लियर कर लेते हैं। क्या बात हुई है कि भाई जब वो डिवाइड करेगा टू फोर एट सिक्सटीन जो भी सेल्स बनाएगा, इन सेल्स को कहते हैं ब्लास्टोमियर्स। अगर ये ब्लास्टोमियर्स आठ से सोलह की संख्या में हैं, जैसे कि इस वाले डायग्राम में हमें दिखेगा कि एट टू सिक्सटीन के बीच में है, तो इसे कहते हैं मोरुला। इससे ज़्यादा हो जाते हैं तो उसे कहते हैं blastula. As it moves further into the uterus तो वो धीरे धीरे बढ़ता रहता है और ब्लास्टोसिस्ट में कन्वर्ट होता रहता है। अगर हम इसको डायग्रामेटिकली समझने की कोशिश करते हैं तो कुछ इस प्रकार देखो समझ में आएगी हमें ये बात कि A B C D E, तो ई तक जो है मोरुला है। और अगर वही चीज़ जी में हम चेक करेंगे, यानी कि जब यूट्रस के बिल्कुल पास आ गया है यहाँ तक मोरुला, और ये हमें ब्लास्टुला सेल नज़र आएंगे, और जब वो इसमें इम्प्लांट हो जाएगी तो हम क्या बोलेंगे, blastocyst implantation. Blastomeres in the blastocyst, blastocyst यानी कि जो जी सेल है, जो यहाँ पर भी अलग से बना के दिखाया गया है, इसमें जो ब्लास्टोमियर्स थे यानी जो डॉटर सेल्स थे जो जाइगोट से क्लीवेज होकर फॉर्म हो रहे थे, वो दो डिविजन्स में हो गए। एक तो येलो वाले जो अंदर की तरफ है और एक ब्लू वाले बाहर की तरफ हैं। जो ये बाहर की तरफ हैं इनको कहा जाता है trophoblast cells, arrange into outer layer called trophoblast, और इनर सेल को कहते हैं inner cell mass. The trophoblast layer then gets attached to the endometrium and the inner cell mass get differentiated as embryo. और बाद में इस ट्रोफोब्लास्ट से जो है एंडोमेट्रियम में डिफरेंशिएट अटैच हो जाता है ये ट्रोफोब्लास्ट, और इनर सेल मास एम्ब्रियो बनाता है। जैसे ही ये अटैच हो जाता है ट्रोफोब्लास्ट एंडोमेट्रियम से, तो यूट्राइन सेल्स रैपिडली डिवाइड करते हैं और कवर कर लेते हैं पूरे ब्लास्टोसिस्ट सेल को। एज ए रिजल्ट ब्लास्टोसिस्ट जो है वो कवर हो गया क्योंकि एंडोमेट्रियम ऑफ यूट्रस से, जो कि आपको three point one eleven H में नज़र आ रहा है, इसे कहते हैं इम्प्लांटेशन। और ये होने के बाद हम श्योर होते हैं कि क्या होने वाली है, प्रेगनेंसी होने वाली है। तो ये आपका सेक्शन था NCERT का 3.5, जिसमें हमने पढ़ा कैसे स्पर्म सेल्स एक जगह तक और ओवम सेल्स एक टाइम पे पहुंचने चाहिए fertilization के लिए, और अगर अब पहुंच भी गए हैं तो फिर कैसे स्पर्म सेल कौन-कौन सी मेम्ब्रेन ऑफ ओवम को क्लियर करके अंदर तक आएगा। उसके बाद पढ़ा सेक्स कैसे डिसाइड होगा बेबी का और इम्प्लांटेशन कैसे होगी। So thank you so much for watching, keep supporting us.